फ्रेंड्स, आज की tips and tricks देख लेते हैं। एक भी tips पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब। तो चलिए, पहली tips मेरी गाजर को लेकर है। गाजर का सीज़न चल रहा है। गाजर की जब हम सब्ज़ी बनाते हैं तो देखिए आसानी से छील लेते हैं। अगर हलवा बनाते तो छीलने में थोड़ी दिक्कत होती है। इसी के लिए एक tips लेकर आई हूँ। तो देखिए, ये लीजिए, जिससे हम बर्तन साफ़ करते हैं ना, स्क्रबर से इसको अच्छे से रगड़ दीजिए। पहले गाजर को धुल लेना है, उसके बाद इसको रगड़ना है। तो ये जिस पे जितनी भी गंदगी होगी स्क्रब से हट जाएगी। देखिए इस तरह मैं साफ़ कर रही हूँ, इस तरह ही करना है। तो हमारी गाजर ईजिली साफ़ हो जाएगी, बिल्कुल भी हाथ वगैरह नहीं दुखेंगे। तो आप इस तरह सभी गाजर को आसानी से साफ़ कर सकते हैं। नेक्स्ट टिप फ्रेंड्स, जो भी हम चश्मे वगैरह लगाते हैं उन्हें ये परेशानी आती है। तो हमारा चश्मा बहुत ज़्यादा ढीला हो जाता है और ये नाक पर आता है। तो इसी के लिए इसमें दो रबड़ बैंड लिए हैं, पतले वाले जो आते हैं, इस तरह इनको लगा लीजिए हैंडल के ऊपर। तो फिर आप इसको लगाएंगे तो ये चश्मा बिल्कुल भी आगे की तरफ नहीं खिसकेगा, आसानी से इसका फिर आप यूज कर सक-, सकते हैं। एक टिप फ्रेंड्स, घर में जो घड़ियाँ होती है तो ये ख़राब हो जाती है और ऐसे ही पड़ी रहती है, तो इन्हीं का यूज़ कैसे करेंगे? तो देखिए, जो भी घड़ी है आपके पास उसको ले लीजिए और मैं देखिए किस तरह यूज़ करती हूँ इसका। जो पर्दे होते हैं आप उनमें इसको इस तरह लगा सकते हैं, जैसे देखिए मैं लगा रही हूँ, और ये सुंदर भी बहुत लगती है और इनका हम यूज भी कर पाएंगे। तो बेकार घड़ियों का भी आप इस तरह यूज कर सकते हैं। तो देखिए मैं इसको बांध रही हूँ और टाइटली ये बंद भी जाता है। तो इस तरह बांध के आप इनका यूज कर सकते हैं। तो देखिए काफ़ी सुंदर भी लग रहा है ये पर्दा। इस तरह आप जितनी भी पुरानी घड़ी हैं उनका यूज कर सकते हैं। एक tips फ्रेंड, नेल पेंट को लेकर है। तो नेल पेंट काफ़ी सूख जाता है, तो आप इस तरह फ्रिज में रखेंगे तो ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा, फिर ये लंबे समय तक ऐसे ही बना रहेगा। एक टिप फ्रेंड्स, शिमला मिर्ची को लेकर है। जब भी हम शिमला मिर्ची बनाते हैं तो इसके बीज को हमें अलग करना पड़ता है। तो ईजिली देखिए किस तरह आप इसको अलग करें। इस तरह तीन पार्ट में इसको कट कर लीजिए। तो तीन पार्ट में कट करने से इसका बीज अपने आप ही अलग निकल आएगा। तो देखिए इस तरह मैंने कट किया है, आप देख भी रहे हैं, तो बीज अलग हो गया है। तो आगे से इसी तरह कट करिएगा। नेक्स्ट टिप फ्रेंड्स, अगर स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई हो रही है सर्दियों के सीज़न में तो उसी के लिए है। ये मैंने ली है एक चम्मच मुल्तानी मिट्टी। इसको मैंने सादे पानी में भिगो लिया था, बस इसी तरह भिगोना है। और इसमें डालेंगे हम एक विटामिन ई का कैप्सूल। इसको डाल के अच्छे से मिक्स कर लीजिए इसे। तो अच्छे से मिक्स करने के बाद अगर आप इसको चेहरे पे लगाएंगे दस मिनट, दिन में कभी भी लगा लीजिए, नहाने से पहले लगा लीजिए, तो इससे आपकी ड्राइनेस सब दूर हो जाएगी।
नेक्स्ट टिप फ्रेंड्स, जब भी हम बेसन निकालते हैं डब्बे में से तो देखते हैं पूरा काउंटर गंदा हो जाता है। जो भी हमारा प्लेटफॉर्म है किचन का, तो स्पून से ही निकालते हैं। तो मैं बताऊंगी इससे कैसे निकालें। विस्कर लेंगे जिससे हम दही फेंटते हैं, इस तरह घुमाइए बेसन में डाल के, और इससे हमारा बिल्कुल भी ज़रा सा भी इधर उधर नहीं गिरेगा। बेसन देखिए आसानी से निकल जाएगा। तो इस तरह आप बेसन को निकालेंगे तो अब किचन में बिल्कुल भी गंदगी नहीं होगी। तो देखिए इस तरह ही निकालना है जैसे मैं निकाल रही हूँ, तो बिल्कुल भी गंदगी नहीं हुई है, इधर उधर बिल्कुल भी नहीं गिरा है। अगर आप मसालेदानी में नमक रखते हैं तो क्या होता है, नमक रखने से तो हमारी जो इनकी कटोरियाँ है वो मॉइस्चर पकड़ लेती है और इनमें जंग लगने लगता है। तो आप क्या करें, इसमें नमक ना रखें, क्योंकि नमक को कहते भी हैं कि स्टील के बर्तन में नहीं रखना चाहिए। हमारी मसालेदानी फिर लंबे समय तक सही रहेगी। आप जब भी नमक रखें तो कांच के बर्तन में रखें या फिर सेरामिक पॉट जो आते हैं ना बाउल, उनमें रखें। तो मैं इसी तरह रखती हूँ। आप अपनी फिर मसालेदानी को लंबे समय तक अच्छे से चला सकते हैं, तो बिल्कुल भी मसालेदानी ख़राब नहीं होगी। अगर आपने नोटिस नहीं किया तो ये ज़रूर नोटिस कीजिएगा, नमक से मसालेदानी ख़राब होती है। तो एक टिप फ्रेंड्स लहसुन को लेकर है, जब भी हम लहसुन छीलते हैं तो कभी-कभी क्या होता है, कोई किसी चाकू से कोई कुछ कर रहा है, कोई कुछ कर रहा है, तो आप पिलर से भी लहसुन को छील सकते हैं। तो देखिए इसका जो ऊपर का गांठ होती है उसको पिलर से खींच दीजिए पकड़ के, फिर आसानी से लहसुन छील जाता है। इस तरह मैं छील रही हूँ, देखिए आसानी से छिल रहा है। तो इस तरह आप पिलर से भी लहसुन को छील सकते हैं। नेक्स्ट टिप फ्रेंड्स लाइटर को लेकर, लाइटर किचन में बहुत ही ज़्यादा यूज होता है और बहुत ज़्यादा गंदा हो जाता है। तो इसको कैसे साफ़ करेंगे, ये मैंने लिया है सेविंग क्रीम, तो इस पर पूरे पर इसे लगा देंगे, थोड़ी थोड़ी ही लगानी है। और इससे हमारा क्या होगा, लाइटर बिल्कुल ही साफ़ हो जाएगा, अच्छे से साफ़ हो जाएगा, क्योंकि हम इसे पानी वगैरह से तो साफ़ करते नहीं है, ये ख़राब हो जाता है। तो इस तरह लगा के इसे एक मिनट के लिए रख दीजिए। फिर उसके बाद हम क्या करेंगे, गीला कपड़ा लेंगे, थोड़ा सा गीला कपड़ा लेना है, ज़्यादा गीला नहीं करना है, और उससे हम इसे रगड़ के पोंछ देंगे तो हमारा लाइटर बिल्कुल साफ़ हो जाएगा। तो आपको एक भी tips पसंद आई हो फ्रेंड्स तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब।